आज हम लोग देखेंगे GK/GS सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। शक्तियाँ जो केवल लोकसभा के पास है, धन विधेयक का पुनर्स्थापन, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करना। नहीं, संविधान के अंतर्गत प्रधानमंत्री उत्तरदायी है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। राष्ट्रपति लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं, दो से अधिक, दो से अधिक। नहीं। भारतीय संविधान व अनुच्छेद को लोकसभा एवं विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने अर्थात वयस्क मताधिकार का प्रदान करता है अनुच्छेद 326 में। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व हो सकता है 20 ने। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए सदस्यों की सहमति आवश्यक है 50। लोकसभा के दो सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं त्रिपुरा में। धन विधेयक पुनर्स्थापित किया जाता है लोकसभा में। लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है स्थगन द्वारा, सत्रवासन द्वारा एवं विघटन द्वारा। नेक्स्ट, लोकसभा के सत्र का आश्वासन करने के लिए प्राधिकृत है राष्ट्रपति ने। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है द्वितीय वाचन में। नेक्स्ट, डिलिमिटेशन के बाद यूपी में निर्वाचकों की संख्या के अनुसार सबसे बड़ा लोकसभा संसद क्षेत्र है उन्नाव। नेक्स्ट, 2009 लोकसभा चुनाव में निर्वाचकों की संख्या मिलियन में है 714। लोकसभा राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश में। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा लोकसभा अध्यक्ष। ने प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है सदस्यों की शपथ दिलाना। लोकसभा अध्यक्ष को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटाया जा सकता है यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर दे। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। लोकसभा का सचिवालय सीधे मंत्री नियंत्रित होता है, लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा होता है। लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग करते हैं, वोट बराबर बराबर होने के नाते में।
लोकसभा का स्पीकर अपना त्याग पत्र देता है लोकसभा में डिप्टी स्पीकर को संबोधित करके। लोकसभा में पुनर्स्थापित किया जाता है धन विधेयक को। प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे पी एस संगमा। प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था जी मलंकर थे। लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष है मीरा कुमार ने। एक लोकसभा और राज्यसभा की गणपूर्ति करता है कुल सदस्य का एक बटा दस भाग। अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण नहीं है अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर एवं मेघालय। लोकसभा के दो सत्रों के अंतराल हो को कहते हैं सत्रवासन काल कहते हैं। लोकसभा की सामान्यतः अवधि होती है पाँच वर्ष की होती है प्रथम बैठक के लिए नियमित तिथि से। सत्रवासन से तात्पर्य है लोकसभा के सत्र की समाप्ति करना। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के पीठासीन होगा लोकसभा अध्यक्ष होता है। भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के चेयरमैन को मनोनीत करता है लोकसभा अध्यक्ष ने। लोकसभा एवं राज्यसभा में गणपूर्ति संख्या है कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की आहूत दी जाती है राष्ट्रपति द्वारा दी जाती है। लोकसभा अध्यक्ष के सीधे पर्यवेक्षक के अंतर्गत आता है लोकसभा सचिवालय। सदन के एक सदस्य से स्पीकर बोलने को मना करते हुए दूसरे सदस्य को बोलने को कह सकता है, इसे कहा जाता है इंगिल द फ्लोर। राज्यसभा विघटन नहीं होता है राज्यसभा का। भारत में राज्यसभा प्रतिनिधित्व करती है राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों का। भारतीय संसद के निचले सदन की अध्यक्षता करता है अध्यक्ष ने। अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड वन के अंतर्गत पारित प्रस्ताव प्रवृत्ति नहीं रहेगा एक वर्ष से अधिक समय के लिए। राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु है तीस वर्ष। राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व दिया जाता है उनकी जनसंख्या के आधार पर। राज्यसभा के लिए निर्वाचित सदस्यों की संख्या सबसे कम है हिमाचल प्रदेश में। पहली बार एक संसद विधायक को इस आधार पर सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वे इसकी अनुमति के बिना इसकी साठ लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहे। वह सदस्य थे राज्यसभा के। राज्यसभा का पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। वह सभा जिसका अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है राज्यसभा का। लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक को राज्यसभा अधिकतम रोक के रख सकती है चौदह दिन तक।
राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह राज्यसभा सदस्य निर्वाचित हुए थे असम से। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष बाद अवकाश ग्रहण करते हैं। सांसद जया बच्चन को राज्यसभा की सदस्यता के लिए अयोग्य ठहराया गया क्योंकि वे अध्यक्ष के रूप में लाभ पाने वाले पद पर आसीन थे उत्तर प्रदेश विकास परिषद में। राज्यसभा में राज्यों को आवंटित स्थानों के आधार पर अवरोही क्रम में सही अनुसार होगा उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। वर्तमान में उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, बिहार, पश्चिम बंगाल। प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद। प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ के संबंध में सत्य कथन है। यह उन्नीस सौ सतहत्तर में अस्तित्व में आया था। भारतीय संविधान के प्रावधानों में मंत्री परिषद की नियुक्ति तथा पदनियुक्ति को विवेचित करता है अनुच्छेद पचहत्तर के तहत। भारत में आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति का एक प्रमुख होता है प्रधानमंत्री। भारत वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का भी सदस्य नहीं है, उसे मंत्री पद के लिए नियुक्त होना कम से कम छः माह तक रह सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है, लोकसभा के प्रति होता है। कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं केवल कैबिनेट मंत्री। अपने प्रधानमंत्री में लोकसभा के सदस्य थे चंद्रशेखर थे। वह प्रधानमंत्री जिसने अपने कार्यकाल में संसद का सामना नहीं किया, चौधरी चरण सिंह ने। भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री रहे थे चंद्रशेखर। भारत के बारहवें प्रधानमंत्री थे देवगौड़ा। उप प्रधानमंत्री पद का सृजन हुआ था संविधान के प्रावधानों से हटकर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद अठहत्तर में प्रावधान है प्रधानमंत्री के दायित्वों का। मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता है प्रधानमंत्री। मानव संसाधन विकास मंत्रालय विभाग नहीं है, तकनीकी शिक्षा का विभाग। भारत में राजकोषीय नीति निर्धारित करता है वित्त मंत्रालय। भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री के वेतन और भत्ते इसमें होता है। संचित निधि से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को और राज्यपाल को दिया जाता है। भारत के संविधान में उल्लेखित नहीं है बजट। भारत के संविधान का पद एक बार से अधिक समानांतर के सुशोभित किया गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी। मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। उक्त प्रावधान अंतः स्थापित किया गया है इक्यानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003 की धारा दो के द्वारा।
प्रधानमंत्री को एक निर्वाचित राजा के रूप में संबोधित किया था हेंटन ने। संसदीय समितियां विभिन्न प्रस्ताव। लोकसभा तथा राज्यसभा दोनों सदस्यों से मिलकर गठित होती है संसद की लोक लेखा समिति। समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय वोट पद्धति से निर्वाचन होता है लोक लेखा समिति का। लोक लेखा समिति के सदस्यों का कार्यकाल होता है एक वर्ष का। संसद की अस्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा में लिया जाता है दो और एक के अनुपात में। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल होता है एक वर्ष में। संसद की लोक लेखा समिति के बैठकों में उपस्थित रहता है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान के समिति किया था स्थगन प्रस्ताव। भारत में मंत्री परिषद रख सकती है विश्वास प्रस्ताव। कटौती प्रस्ताव का संदर्भित शब्द है संघीय बजट। संसदीय समिति गठित नहीं की गई है अल्पसंख्यकों के कल्याण के बारे में। राज्यसभा संशोधनों की सिफारिश कर सकती धन विधेयक के विषय में। धन विधेयक का आरंभ होता है लोकसभा से। लेखानुदान संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस प्रश्न का अंतिम निर्णय होता है लोकसभा अध्यक्ष के पास है। वह समिति का अध्यक्ष सामान्यतः विपक्षी दल से होता है लोक लेखा समिति। विभिन्न संविधान संशोधन एवं उसकी प्रतिक्रिया। भारतीय संविधान के चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन से संबंध सही कथन। यह संविधान में एक नई अनुसूची जोड़ने का उपलब्ध करता है। यह नगरपालिकाओं और कार्यपालिका पुनर्संरचना करता है। यह नगरपालिकाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण का उपलब्ध करता है। भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। सिक्किम को विभक्त भारत संघ के एक पूर्व राज्य के रूप में सम्मिलित किया था छत्तीसवें संवैधानिक संशोधन के दौरान। भारतीय संविधान के प्राकृतिक हिंदी पाठ्य को प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया था अंठानवा संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ सतासी में। अनुच्छेद उन्नीस के वन के सी में सहकारी समिति शब्द जोड़ा गया था संतानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2011 में। संविधान का प्रथम संशोधन जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में पारित हुआ था वह संबंधित था कुछ राज्यों में किए गए कृषि एवं कृषि भूमि संबंधित सुधारों के संरक्षण से था। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता था। संपत्ति का अधिकार समाप्त किया गया था चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा किया गया था। संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त किया गया था सन उन्नीस सौ अठहत्तर में संविधान के चालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा किया गया था।
एक संवैधानिक संशोधन जो मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है बयालीसवां। संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया समान आचार संहिता। संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन उत्तरदायी है राज्य निर्वाचन आयोग, जिला नियोजन समिति एवं वित्त आयोग के सृजन के लिए। दिल्ली नेशनल कैपिटल क्षेत्र बना उनहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा। संविधान का बावनवां संशोधन संबंधित है दल बदल सेनेट। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की कुल सदस्य सीटों की संख्या उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर कर दी गई। ये तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक एक वर्ष विशेष के बाद पहली जनगणना नहीं होगी। यह वर्ष विशेष है दो हज़ार छब्बीस में। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण से संबंधित है उन उनासीवें संवैधानिक संशोधन। भारत के संविधान का तिरानवें संशोधन संबंधित है केंद्रीय शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश आरक्षण से। भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है संविधान संशोधन विधेयक। भारत की सरकारी भाषा संबंधी प्रावधान का संशोधन हो सकता है सामान्य बहुमत से। संविधान संशोधन की पहल की जा सकती है संसद के किसी एक सदन में। भारत में दो हज़ार तेरह तक क्रियान्वयन हो चुका है अंठानवे संविधान संशोधन। फरवरी 2020 तक 104 संशोधन हो चुके हैं। शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसमें समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। भारत में एक नए राज्य के सृजन के प्रयोजन के लिए भारत के संविधान का संशोधन पारित होना चाहिए संसद में सादे बहुमत से। संविधान बारहवां परिशिष्ट जोड़ा गया था चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। वरीयता अनुक्रम योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के सरकारी वरीयता क्रम में महत्व का दर्जा दिया गया भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान। राज्य सरकार की संरचना एवं कार्यपालिका, राज्यपाल और उपराज्यपाल। राज्य का प्रमुख होता है राज्यपाल। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ बासठ के शीर्षक के अंतर्गत आता है राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार करना। संविधान का अनुच्छेद जिसके अंतर्गत किसी राज्य के राज्यपाल विधानमंडल के अवकाश के दौरान अध्यादेश जारी कर सकते हैं अनुच्छेद दो सौ तेरह के तहत। जब एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को संदेह उपलब्धि और भत्ते होंगे। उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करें।
विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कहने के लिए मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने के लिए भारत के राष्ट्रपति के विचार किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए विधायिका द्वारा पारित विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस करने के लिए मंत्रिपरिषद के परामर्श स्वतंत्र कार्य कर सकता है राज्य का राज्यपाल। अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें एक राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे सिक्किम राज्य। पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन करता है संबंधित राज्य का राज्यपाल। स्वतंत्र भारत के किसी राज्य की सर्वप्रथम महिला राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू। राजस्थान के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया था रघुकुल तिलक। किस राज्य के राज्यपाल द्वारा ऑर्डिनेंस अनुमोदन होना आवश्यक है राज्य की विधायिका द्वारा। राज्य को पद की शपथ ग्रहण करवाता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। राज्य विधानमंडल। धन विधेयक के अतिरिक्त एक विधेयक जो विधानसभा के प्रथम बार पारित कर दिया हो विधान परिषद में पड़ा रह सकता है तीन माह से अधिक तक नहीं। राज्य विधानसभा में कोई धन विधेयक पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता बगैर राज्यपाल के संस्तुति के बगैर। वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधायिका थी पाँच। भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ। राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना की उत्तरदायित्व किसी राज्य का विधानमंडल। उत्तराखंड गठन के बाद उत्तर प्रदेश में विधानसभा क्षेत्र शेष बचे हैं चार सौ तीन। विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को रोक सकता है चार माह तक। विधानसभाओं के विघटन के बाद भी उसका स्पीकर पद पर बना रहता है। विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक के ठीक पूर्व तक। विधानसभा की सर्वाधिक सदस्य संख्या है उत्तर प्रदेश की। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना, समाप्ति और प्रावधान भारतीय संविधान अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत होता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जिसके अंतर्गत राज्यों में विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर। मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद। मुख्यमंत्री संबंधित सही कथन नहीं है, वह राज्यपाल द्वारा औपचारिक नियुक्ति पाता है। किसी राज्य के मुख्यमंत्री से संबंधित एक सही कथन नहीं है, राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर अपने समस्त कर्तव्यों का प्रयोग करते हैं। राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण किया जाता है राज्य विधानसभा द्वारा। संविधान का वह अनुच्छेद जो मुख्यमंत्री के दायित्वों को परिभाषित करता है अनुच्छेद एक सौ सड़सठ।
कुछ राज्यों हेतु विशिष्ट उपबंध। दिल्ली की विधानसभा विभाजित है सत्तर भागों में। दिल्ली एनसीआर को छोड़कर भारत में संघीय क्षेत्र हैं छः, वर्तमान में दिल्ली छोड़कर सात हो गए हैं। जम्मू एवं कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि होती है छः वर्ष होती थी, अब अब तक तो उसको रद्द करके पाँच साल हो गया है। जम्मू और कश्मीर राज्य के कार्य कार्य अध्यक्ष पद का नाम सन उन्नीस सौ पैंसठ में सदर ए रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया। जम्मू कश्मीर राज्य के संविधान में छठवें संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ सत्तर संबंधित जम्मू कश्मीर राज्य से था। अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित करता है मध्य प्रदेश से। राज्यसभा जम्मू कश्मीर एवं विधानमंडल एवं राज्य विधान परिषद में है, किसी भी जाति के लिए आरक्षण नहीं है। भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला प्रदेश है उत्तर प्रदेश। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर के ख में विशेष उपबंध प्रावधान असम राज्य के लिए। भारत का वो राज्य जहाँ सामान्य कॉमन सिविल कोड लागू है गोवा में। न्यायपालिका जुडिशरी। उच्चतम न्यायालय गठन शक्ति एवं क्षेत्राधिकार। लाभ का पद शब्द परिभाषित किया था सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। केंद्रीय कानूनों का संवैधानिक वैधता के संबंध में किसकी अन्य अधिकारिता तथा कौन भारतीय संविधान का संरक्षक है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश है पी एन भगवती। भारत का संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्य कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब न्यायालय के किसी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम पूरा नहीं होता है। मैं भारत के संविधान के प्रति सच्चा विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखूंगा, अपने पद पर कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा, संविधान और कानूनों की रक्षा करूंगा। यह शपथ ली जाती है भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम होनी चाहिए पाँच। उच्चतम तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थानांतरण के लिए परामर्श प्रक्रिया के संबंध में राष्ट्रपति ने उच्चतम न्यायालय को एक अभिदेशन किया है खंड वन में अनुच्छेद 143 के अंतर्गत। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों का वेतन निर्धारित किया जाता है संसद द्वारा। केंद्र तथा राज्यों के विवादों का समाधान करना भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जिस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है वह है प्रारंभिक।
भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है, अनुच्छेद चौंतीस के एक को मिलाकर अनुच्छेद 132 को पढ़ाना। सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में आता है मूल अधिकारों का संरक्षण। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट किया है। केशवानंद भारती बाद उन्नीस सौ तिहत्तर। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। इसका आशय है कि इसके सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। लाभ पद निर्धारण करना संसद द्वारा होता है। अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। भारत में संविधान के मूल संरचना बुनियादी ढांचा के सिद्धांत पर होता है। न्यायिक व्याख्या। हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने प्रवासी पंचांग निर्धारित अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी को केंद्र के पावन कर्तव्य के उल्लंघन के आधार पर असंवैधानिक घोषित किया है अनुच्छेद 355 के अंतर्गत। जनहित याचिका की शुरुआत की गई है न्यायिक पहल द्वारा। भारत में न्यायिक सक्रिय संबंधित है जनहित याचिका से। प्रत्यक्ष बंदी अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन माह के लिए। उच्चतम न्यायालय मूलभूत अधिकारों के अनुपालन के लिए जारी कर सकता है पांच रिट याचिकाएं। न्यायालय में कार्यपालिका निलंबित होने की दशा में लागू की जाती है उत्क्षेपण रिट। एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका जारी की जाती है, इसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए था, उस रिट को कहा जाता है परमादेश या मैंडमस। जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उनके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है, उसे कहते हैं परमादेश। मूल अधिकारों को परिवर्तित करने हेतु अधिकार प्राप्त सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालयों को। नैसर्गिक न्याय की ओर ध्यान नहीं दिया जाता परमादेश रिटों। उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ बनी है गोलकनाथ केस। भारत के उच्च न्यायालय की संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी, यह विविध है भारतीय संविधान की धारा 348 द्वारा। उच्चतम न्यायालय ने अवधारित किया गया कि अनुच्छेद बहत्तर और एक सौ इकसठ के अंतर्गत दाखिल की गई याचिकाएं उनकी प्राप्ति के तीन माह के भीतर निस्तारित कर दी जानी चाहिए, क्योंकि अवांछित देरी न्याय व्यवस्था में विश्वास को कम करती है। शेर सिंह बनाम भारत संघ के बाद। उच्चतम न्यायालय में अभिनिर्धारित किया गया संप्रभुता उन्नति का सिद्धांत मूल अधिकारों के अतिक्रमण के प्रति अभिनिर्णित किए जाने की कार्यवाही में लागू होगा। नीलावती बेहेरा बनाम उड़ीसा राज्य के बाद में। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार के कन्या भ्रूण हत्या के विरुद्ध विधि को पूर्ण निश्चित के साथ क्रियान्वित करने का निर्देश दिया है सिहारत बनाम भारत संघ के बाद में।
पांच न्यायमूर्तियों की संविधान पीठ ने संप्रेषित किया है कि स्थगन का सिद्धांत विचार पूर्ण होने तक निर्दोष माने जाने की अभिव्यक्ति का अधिकार के साथ मीडिया के अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के साथ संतुलन पर केंद्रित है। Sahara India real estate corporation limited and अन्य बनाम भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड के बाद में। भारत के उच्चतम न्यायालय में यह भी निर्धारित किया गया कि धूम्रपान न करने वाले को वायु प्रदूषण से पीड़ित होने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। मुरली एस देवगौड़ा बनाम भारत संघ के बाद में। उच्चतम न्यायालय ने यह भी निर्धारित किया है कि कर्मी महिलाओं को यौन उत्पीड़न, लैंगिक समानता एवं प्राण दैहिक स्वतंत्रता के अधिकारों के अतिक्रमण की कोटि में आता है, जिस बाद में सर्वोच्चतम न्यायालय की यह निर्धारित किया है कि वह था विशाखा एवं अन्य बनाम स्टेट ऑफ राजस्थान एवं अन्य। उच्चतम न्यायालय ने पी एम संगमा बनाम प्रणब मुखर्जी बाद निर्णय थ्री एस टू के बहुमत में। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों के वेतन तथा भत्ते प्रभारित किए जाते हैं भारत की संचित निधि से। भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है संसदीय अधिनियम द्वारा। भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रतिपादित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर बाध्यकारी है, परंतु उच्चतम न्यायालय के निर्णय पर बाध्यकारी नहीं। यह अभी निर्धारित किया गया है बंगाल यूनिटी कंपनी लिमिटेड बनाम बिहार राज्य के बाद में। उच्च न्यायालय पर अपर कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जा सकती है, परंतु ऐसी नियुक्ति अवधि है दो वर्ष से अधिक नहीं होती है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए अर्हता नहीं है उसने पैंतीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो। संविधान की व्याख्या संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के पास लाए जा सकते हैं। इसमें प्राथमिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। वह न्यायालय जिसमें एक तदर्थ न्यायाधीश नियुक्त करने का प्रावधान सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संविधान का संरक्षक और नागरिकों के मौलिक अधिकारों का रक्षक है न्यायपालिका। बेस्ट बेकरी मामले के प्रमुख गवाह जाहिरा शेख को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सजा दी गई न्याय की अवमानना के लिए। उच्चतम न्यायालय गठन शक्ति एवं क्षेत्राधिकार। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जिसमें केंद्र शासित प्रदेशों के लिए उच्च न्यायालय प्रावधान अनुच्छेद दो सौ इकतालीस। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या है इक्कीस, वर्तमान में पच्चीस। सबसे अधिक बेंच है गुवाहाटी उच्च न्यायालय की। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की संख्या है अठारह सौ इकसठ। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज की पेंशन दी जाती है भारत की संचित निधि से। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय जारी कर सकता है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट। उच्च न्यायालय को संवैधानिक अधिकार, संविधिक अधिकार एवं मौलिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं परमादेश जारी करने की शक्ति। भारत में उच्च न्यायालय के संबंध में सही कथन नहीं है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करता है।
राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार परामर्श संबंधित क्षेत्र का कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाए उच्च न्यायालय। एक याचिका जो अधीनस्थ न्यायालय की कार्य समाप्ति परीक्षण करते हुए उत्प्रेषण। प्रशासनिक प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के अंतर्गत राज्य प्रशासनिक प्राधिकरण संगठन संसद द्वारा। स्थानीय शासन। पंचायती राज विभाग विकास एवं संरचना। पंचायतों के संदर्भ में सही कथन मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत होगी। पंचायतों के संदर्भ में सही कथन मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत एक होगी। भारत में पंचायती राज दिवस मनाया जाता है चौबीस अप्रैल को। भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में विषय है उनतीस। पंचायती राज से संबंधित समितियों का कार्य अनुसार सही बलवंत मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, राव समिति, एम एल सिंघवी समिति और पी के थुंगन समिति। जनता को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी के योग्य बनाना उद्देश्य है पंचायती राज। पंचायती राज की अनुशंसा की गई है बलवंत राय मेहता समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन। पंचायतों में अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का आधार है लिंग जाति। ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर है स्थानीय मेलों पर कर। ग्राम पंचायतों की आय का साधन नहीं है कृषि आय पर कर। पंचायती राज सर्वप्रथम आरंभ किया गया था राजस्थान से।